हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? चलिए तो अपन लोग क्लास स्टार्ट करते हैं। एक बार बताइए साउंड वगैरह सब आप लोगों को आ रहा है? और आज का टॉपिक हमारा है बिल्कुल मैन्युफैक्चरिंग के बेसिक से अपन लोग स्टार्ट करेंगे। Introduction to the machining process. Machining process के इंट्रोडक्शन से अपन लोग यहाँ पर स्टार्ट करने वाले हैं इस टॉपिक को। और आप लोगों को पता होगा प्रोडक्शन इंजीनियरिंग आप लोगों का अगर देखा जाए तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग में एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। और काफ़ी एग्जाम्स में आप देखोगे तो ये अकेला ही सब्जेक्ट आप लोगों का 25 टू 30 परसेंट तक जनरली आता है। और कुछ एग्जाम्स ऐसे हैं आप लोगों के जैसे कि steel authority of India limited हो गया, सेल आप लोगों का सीआईएल हो गया, कोल इंडिया लिमिटेड, और भी स्टेट के एग्जाम्स हो गए कुछ, उनमें आप लोगों का ये 50 परसेंट से अब भी आता है। और आप लोगों ने देखा होगा रेलवे JE के एग्जाम में ये हर एक सेट में 50 टू 70 परसेंट तक वेरी किया था। टेन सब्जेक्ट्स थे, टेन में से सिक्स सब्जेक्ट जो थे आप लोगों के वो प्रोडक्शन से ही रिलेटेड थे। चलिए तो अपन लोग यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। सब्जेक्ट्स इसमें आप लोगों के कौन से कौन से कवर होंगे प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में, ये देख लीजिए आप लोग। आप लोगों का यहाँ पर manufacturing process, material science, measurement and metrology, CAD CAM and CIM और इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग। ठीक है, अगर बात की जाए SSC JE की तो आप लोगों का पेपर फर्स्ट में ये आप लोगों का यहाँ पर मटेरियल साइंस से इस बार भी आठ से नौ मार्क्स तक का आप लोगों का पूछा गया है। और थोड़ा मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस जो है उससे वेटेज थोड़ा सा कम कर दिया गया था, क्योंकि इस बार के पेपर में तो कुछ सब्जेक्ट ऐसे भी थे जैसे कि आप लोगों ने देखे होंगे एक भी मार्क्स के नहीं आए थे, सौ सोम बहुत कम मार्क्स का था, थ्योरी ऑफ मशीन बहुत कम मार्क्स का था। तो ये पेपर के जो पैटर्न है ये कभी भी कैसे भी हो सकते हैं, इनको कभी भी आप लोग प्रॉपर तरीके से ऐसे अगर कह दे कोई कि अगर मैंने SSC JE का पूरे तरीके से प्रिडिक्ट कर दूंगा तो पूरे तरीके से प्रिडिक्ट नहीं होता है, क्योंकि वेरिएशंस और फ्लक्चुएशंस आप लोगों के हमेशा बने रहते हैं। हाँ, थर्मल वाला पोर्शन और एफएम वाला पोर्शन हमेशा इसमें ज़्यादा मार्क्स का कवर होता है। लेकिन अगर मेंस की बात की जाए तो मेंस में आप लोगों का मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस जो है ये सिक्सटी टू वन ट्वेंटी मार्क्स तक का भी आया हुआ है। साठ का तो मिनिमम आता ही है, एक आधा बारी आप लोग देखोगे एग्जाम के पैटर्न में तो आप लोगों को वन ट्वेंटी मार्क्स तक भी ये सब्जेक्ट दिखाई देगा। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पर आप लोग देखिए इसका वेटेज का जो हम लोग बात कर रहे थे किस एग्जाम में कितने मार्क्स तक का ये आप लोगों का आता है, ये कई आ, मतलब लास्ट ईयर्स तक का एक एवरेज मार्क्स हम लोगों ने यहाँ पर देखा है। अगर आप लोग देखो यहाँ पर ये GATE की बात कर रहा है, GATE में आपका ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव मार्क्स का आप लोगों का आ जाता है। गुड मॉर्निंग बच्चे, कैसे हो? ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव मार्क्स का आप लोगों का GATE के एग्जाम में भी ये सब्जेक्ट वेरी करता है। अगर बात किया जाए ESE में तो ESE में भी आप लोगों का 25% तक वेरी कर जाता है, यानी कि GATE में आप लोगों का 22 25% तक वेरी करता है। इसमें आप लोगों का 25 टू 28% तक वेरिएशन है। SSC में आप लोगों का 10 टू 15% तक वेरिएशन है, क्योंकि कुछ पेपर्स में आप लोगों का ज़्यादा मार्क्स का भी आया है। ये RRB JE है जिसमें कि आप लोगों का 60 टू 70% के बीच में आप लोगों का ये DMRC JE है। DMRC JE में भी आप लोगों का प्रोडक्शन 25 टू 30% तक वेरी कर जाता है। यहाँ पर स्टेट की बात करो तो किसी भी स्टेट में आप लोग देखोगे तो 25% तक इसका वेटेज रहता है। अगर CIL की बात की जाए तो 50 टू 60% तक इसका वेटेज रहता है। और आप लोगों का इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री की बात की जाए तो वहाँ पर 60 टू 70% तक इसका वेटेज रहता है। तो प्रोडक्शन इंजीनियरिंग आप लोगों का अच्छा खासा रोल प्ले करने वाला सब्जेक्ट है। तो इस सब्जेक्ट को आप लोग विदाउट एनी हेजिटेशन और विदाउट एनी प्रॉब्लम यहाँ पर कंप्लीट कर सकते हो। समझ रहे हो? हेजिटेशन का वर्ड मैंने क्यों यूज़ किया? कभी कभी हम लोगों को लगता है यार सब्जेक्ट होगा कि नहीं होगा, मन में डायलामा में रहते हैं कि कैसा सब्जेक्ट चलेगा। तो यहाँ पर आप लोगों को एक एक कॉन्सेप्ट बेसिक से एडवांस लेवल तक कराऊंगा। जैसे कि आप लोगों का एक टेक्नीशियन लेवल का एग्जाम है, उसके लेवल से मैं आप लोगों को उठाऊंगा और GATE और ESE के लेवल तक मैं आप लोगों को लेके जाऊंगा। और ये चीज़ आप लोगों को ज़्यादा नहीं, 4 से 5 दिन आप लोग क्लास करोगे। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा टाइम मेरे साथ व्यतीत करना है। 4 से 5 दिन का बस आप लोग मुझे केवल टाइम दीजिए और उस टाइम ड्यूरेशन में आप लोग यहाँ पर देखिएगा कि आप लोगों का लेवल एनहेंस करेगा। क्वेश्चंस आप लोगों के GATE और ESE वाले भी होने स्टार्ट हो जाएंगे। जब आप लोग देखोगे बुक को खोल के तो आप लोगों को रियलाइज होगा कि भाई GATE और ESE के भी क्वेश्चंस मेरे यहाँ पर हो पा रहे हैं, ठीक है। लेकिन थोड़ा सा टाइम तो आप लोगों को देना पड़ेगा, ये बात ध्यान रखिएगा। तो इस सब्जेक्ट की टेंशन आप लोग भूल जाइए, ये सब्जेक्ट आप लोगों का बहुत ही जल्दी, ठीक है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग लेवल का होने वाला है, जिसमें कि आप लोगों को यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। ये बात आप लोग यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ठीक है। कोई भी दिक्कत आप लोगों को यहाँ पर नहीं होने वाली है। और कोई आप लोगों को क्वेरी हो इससे रिलेटेड कि सर नहीं ये नहीं होगा वो होगा, तो आप लोग मुझसे शेयर कर सकते हो। syllabus को हम स्टार्ट कर रहे हैं, उससे पहले आप लोगों का कोई क्वेरी है तो वो आप मुझे पूछ सकते हो syllabus से रिलेटेड, ठीक है। तो यहाँ पर आज हम लोग बिल्कुल बेसिक इंट्रोडक्शन की बात करेंगे कि प्रोडक्शन इंजीनियरिंग होता क्या है। आप लोगों का प्राइवेट सेक्टर में भी इंटरव्यू जैसे होते हैं, वहाँ पे भी आप लोगों को इस सब्जेक्ट से बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, क्योंकि जिस भी प्रोडक्शन प्रोसेस या प्रोडक्शन वाले डिपार्टमेंट में आप जाओगे तो आप लोगों से वहाँ पर क्वेश्चंस अराइज करेगा, तो आप लोग उन क्वेश्चंस के भी आंसर वहाँ पर इजीली कर पाओगे। चलिए, तो यहाँ पर हम लोग बात करते हैं व्हाट इज प्रोडक्शन इंजीनियरिंग। तो प्रोडक्शन इंजीनियरिंग आप लोगों का क्या होता है ये आप लोगों को देखना है। तो सबसे पहले यहाँ पर कोई भी डेफिनेशन, आज थोड़ा सा मैं आप लोगों को पढ़ने का तरीका भी बताऊंगा, वो इसी सब्जेक्ट में नहीं किसी भी सब्जेक्ट में आप लोगों के लिए बेनिफिशियल होने वाला है। ठीक है, किसी भी सब्जेक्ट में आप लोग देखते हो, कभी भी आपको कोई भी डेफिनेशन अगर दिया गया हो तो उस डेफिनेशन में आप लोगों को कुछ कीवर्ड्स दिए होंगे और उन कीवर्ड्स के बारे में आप लोगों को यहाँ पर जानना है कि उन कीवर्ड्स में किन किन चीज़ों की आप लोगों से वो बात कर रहा है। ठीक है, ये चीज़ आप लोगों को सबसे फर्स्टली वहां पर देखनी होगी कि कीवर्ड्स में क्या बात कर रहा है। बाकी तो ग्रामेटिकल लैंग्वेज होता है, बाकी मेन कीवर्ड के बारे में अगर आप लोगों को पता है तो कभी भी उस डेफिनेशन को आप लोग लिख सकते हो। देखिए, तो प्रोडक्शन इंजीनियरिंग होता क्या है? It's deals with the production of goods and services by the utilization of resources. ठीक है, ये बात आप लोगों की यहाँ पर क्लियरली समझ में आ रही होगी। तो प्रोडक्शन इंजीनियरिंग क्या होता है ये आप लोग देखिए सबसे पहले यहाँ पर, it's deals with the production of goods and services by the utilization of resources. तो इस डेफिनेशन में आप लोगों को ये देखना है कि सबसे पहला कीवर्ड यहां पर क्या है। इस डेफिनेशन में तीन कीवर्ड्स हैं, कमेंट करके मुझे बताइए कौन से कौन से तीन कीवर्ड्स हैं। ठीक है, आप लोगों के तीन कीवर्ड्स हैं यहाँ पर, ये आपको बताना है। तो पहला कीवर्ड आप लोगों का यहाँ पर देखिए क्या है, प्रोडक्शन ऑफ गुड्स। पहला कीवर्ड क्या है आप लोगों का यहाँ पर, प्रोडक्शन ऑफ गुड्स। ठीक है, और यहाँ पर एक वर्ड जो लिखा है मैंने सॉलिड लिखा है, इसके पीछे का भी एक रहस्य आप लोगों को आज बताना है। ठीक है, इसको प्रोडक्शन ऑफ गुड्स का मतलब क्या होता है, it is also called manufacturing process. Production of goods को अपन लोग क्या बोलते हैं, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस भी बोलते हैं। ये बात ध्यान रखिएगा, it is also called manufacturing process. इसके बाद आप लोगों का दूसरा वर्ड है यहाँ पर, कीवर्ड कौन सा है, सर्विसेज। कौन सा कीवर्ड है आप लोगों का, सर्विसेज कीवर्ड है। ठीक है, और तीसरा कीवर्ड आप लोगों का यहाँ पर क्या है, पहला कीवर्ड हो गया प्रोडक्शन ऑफ गुड्स, दूसरा हो गया सर्विसेज और तीसरा हो गया रिसोर्सेस। मैं इसलिए बता रहा हूं कि भाई देखो, मैन्युफैक्चरिंग के हम लोग बाकी सारी चीज़ें पढ़ लेते हैं, प्रोडक्शन की सारी चीज़ें पढ़ लेते हैं, लेकिन बेसिक बातों पर अपन लोग यहाँ पर चर्चा नहीं करते। ठीक है, तो बेसिक चीज़ों को आज हम लोग पढ़ेंगे, चाहे एक दिन हमारा चला जाए आज का, तो बेसिक बातों पर हम लोग चर्चा करेंगे, जो बेसिक बेसिक वर्ड्स आप लोगों के यहाँ पर यूज हो रहे हैं। तो यहाँ पर सर्विसेज वर्ड आप लोगों का किस चीज़ के बारे में इंडिकेट कर रहा है, ये आप लोगों को यहाँ पर देखना है। सर्विसेज वर्ड आप लोगों का यहाँ पर इंडिकेट कर रहा है किस चीज़ के बारे में, तो सबसे पहले ये आप लोगों को देखना है। ये आप लोगों का यहाँ पर इंडिकेट करता है प्रोडक्शन मैनेजमेंट के बारे में। किसके बारे में इंडिकेट कर रहा है, ये वर्ड जरूर लिखा हुआ है, लेकिन इसका मीन यहाँ पर प्रोडक्शन मैनेजमेंट से ही रिलेटेड है। और रिसोर्सेस आप लोगों के जो होते हैं यहाँ पर, वो आप लोगों को देखना है। ट्रिपल एम का यूज होता है आप लोगों का। ट्रिपल एम मतलब समझते हो, मैन, मटेरियल एंड मशीन्स। समझ गए मेरी बात को? Man, material and machines is called resources. और भी चीजें हैं, capital is also comes under the resources and, uh, आप लोगों का यहाँ पर कैपिटल के साथ साथ में अगर हम बात करें ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम, वो भी आप लोगों का रिसोर्सेस में ही आता है, ठीक है। तो man, material and machine, man का मतलब क्या हुआ आप लोगों का, मटेरियल का मतलब क्या हुआ, मशीन्स का मतलब क्या हुआ। तो मटेरियल का मतलब होता है आप लोगों का रॉ मटेरियल, ठीक है। यहाँ पर रॉ मटेरियल हुआ, और लेबर, मैन का मतलब हुआ लेबर का रिक्वायरमेंट, और साथ में आप लोगों के और भी टॉप मैनेजमेंट के लोग भी आ जाएंगे इसमें, ऐसा नहीं है, ठीक है। मेंस में रॉ मटेरियल, लेबर, और आप लोगों का दूसरा यहाँ पर क्या चीज़ होगा, दूसरा आप लोगों का होगा मशीन, ठीक है। एंड मशीन के बाद में आप लोगों का यहाँ पर क्या है, transportation system, transportation system and transportation system and capital. Capital में आप लोगों का क्या आता है, पूंजी, पैसा। समझ गए ना बात को। अब देखिए यहाँ पर ये मैन्युफैक्चरिंग, प्रोडक्शन ऑफ गुड्स का मतलब क्या हुआ और सॉलिड वर्ड यहाँ पर क्यों यूज किया है, इसके बारे में आप लोग जानिए। आप लोगों को लग रहा होगा कि यहाँ पर ये सॉलिड वर्ड क्यों लिया है। हम लोग मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस करते हैं और वहाँ पर जो भी हमारा फाइनल प्रोडक्ट बन के निकलता है उसका कोई ना कोई शेप एंड साइज होता है, समझ रहे हो। और किसी भी मटेरियल का कोई भी शेप एंड साइज अगर अचीव करना है तो उसका यहाँ पर फाइनल जो है ऑब्जेक्ट वो सॉलिड होगा, चाहे आप लोगों ने during the process liquid state पर काम किया हो, जैसे कि कास्टिंग है, कास्टिंग में भी आप लोगों का लिक्विड मोल्टन मेटल आप लोग मोल्ड, मोल्ड केविटी में पोर कराते हो, लेकिन आप लोगों को फाइनल प्रोडक्ट यहाँ पर क्या मिलता है, फाइनल प्रोडक्ट आप लोगों को यहाँ पर मिलता है क्या भाई, आप लोगों का सॉलिड स्टेट में।
वेरी गुड, वेरी गुड, ठीक है। तो यहाँ पर सॉलिड जो है वर्ड, ये आप लोगों के माइंड में ये भी कह रहा होगा कि भाई कोल्ड ड्रिंक का प्रोडक्शन, हम्म, वाइन का प्रोडक्शन, आप लोगों का बियर का प्रोडक्शन, वाटर बोतल आती है उसका प्रोडक्शन, वो भी तो आप लोगों की वहां पर कहते हैं हम लोग के production of water, production of ये, ये वर्ड यूज होता है ना वहां पर आप लोगों का। तो उन चीजों को अपन लोग यहाँ पर किस तरीके से लेते हैं, ये बात आप लोगों को यहाँ पर देखनी है। तो वो जो चीजें हैं आप लोगों की यहाँ पर प्रोडक्शन ऑफ गुड्स में जो सॉलिड वर्ड है वो इसलिए है क्योंकि कोई भी आप लोगों का बिल्कुल यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज या रिसोर्सेज कुछ भी लिख लो, दोनों बातें यहाँ पर सेम है। तो यहाँ पर आप लोगों को एक बात ये समझ के चलना है मेरे भाइयों कि आप लोगों का यहाँ पर जो आप लोगों का जो यहाँ पर लिक्विड में कोल्ड ड्रिंक है या, आ, वाटर है, जैसे कि आप लोगों ने देखा है पानी की एक नदी बह के आ रही है, ठीक है, आप लोगों का अच्छा अच्छा कोई दिक्कत नहीं है। तो जो आप लोगों का यहाँ पर क्या होता है, अ, जैसे कि कोई नदी आ रही है फ्लो होके, समझ रहे हो ना, तो उस नदी में आप लोग क्या देखते हो मेरे भाइयों, आप लोगों को एक बात देखने को वहां पर मिलती है कि उसका जो वाटर जो फ्लो करके आ रहा है, ठीक है, वो जो वाटर आप लोगों का वहां पर फ्लो करके आ रहा है वो आप लोगों का यहाँ पर क्या, क्या होता है, जब आप लोग उसको बोलते हो कि ये एक प्रोडक्ट है, लेकिन जब आप लोगों की बोतलिंग हो जाती है, बोतल में आप लोगों का वाटर आता है, तो आप लोग क्या बोलते हो, बोतल में अगर आप लोगों का यहाँ पर अगर वाटर आता है तो आप लोग उसको यहाँ पर क्या बोलते हो? नहीं, आपने सही लिखा था बच्चे, डिलीट क्यों कर दिया? यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेस भी हम लोग बोल सकते हैं एक कीवर्ड में, समझ गए ना, समझ गए, ऐसी बात नहीं है, वो नहीं है, वो भी है, रिसोर्सेज कह दो या मैंने आप पूरे वर्ड को लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर आप लोगों ने एक चीज़ ये देख ली कि आप लोगों का यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो वाटर की बोतल है वो प्रोडक्ट में आती है, उस पर बैच नंबर और लॉट नंबर पड़े होते हैं, लेकिन नदी का पानी आ रहा है वो नहीं है। अगर आप लोगों का, आ, कभी देखा है आप लोगों ने कोल्ड ड्रिंक वगैरह है, जैसे कि आप लोगों ने इसलिए प्रोडक्ट बोलते हैं, production of cold drink, production of water, ये आप लोगों की बोतल में पैक्ड आते हैं, समझ रहे हो ना। हम्म, अगर इनको प्रोडक्ट जैसे बोतल में पैक आ रहा है तभी बोला जा रहा है, अदरवाइज ये जैसे कि पानी नदी में आ रहा है तब तक नहीं है। लेकिन आप लोगों ने देखा होगा वही पानी अगर आप लोगों का बहुत सी जगह फिल्टराइजेशन ना करके कई नदियों का पानी एक जगह कलेक्ट करके भर के बोतल में आता है आप लोगों का, जैसे एक कंपनी है एवियन, उसके थ्रू आपका आता है, और उसका कॉस्ट जो होता है वो कितना रहता है आप लोगों को पता होगा, उसका जो कॉस्ट होता है वो आप लोगों का अच्छा खासा रहता है, समझ रहे हो ना, उसका जो कॉस्ट रहता है वहां पर वो आप लोगों को अच्छा खासा देखने को मिलता है।
तो वो जो सारी चीज़ें हैं आप लोगों की, किस तरीके से आप लोग उनको मान के चलोगे तो वो आप लोगों का क्या बन जाता है, एक प्रोडक्ट बन जाता है, उस पर बैच नंबर, लॉट नंबर सारी चीज़ें पड़ी होती हैं, ठीक है। तो ये मत सोचना कि लिक्विड वाला वो फाइनली आप लोगों का एक शेप और साइज ले लेता है। तो यही चीज़ कहता है प्रोडक्शन और मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस। हम कोई भी प्रोडक्ट बनाएं उसमें कुछ ना कुछ फिजिकल प्रॉपर्टी भी होनी चाहिए। तो फिजिकल प्रॉपर्टीज को अटेन करने के लिए उसको आप लोग पैक्ड कर देते हो, तब आप लोगों का बोला जाता है, ठीक है। तो production of goods, services and resources, समझ गए ना। तो सर्विसेज आप लोगों का प्रोडक्शन मैनेजमेंट की बात करता है यहाँ पर। तो प्रोडक्शन ऑफ, uh, गुड्स का मतलब समझ गए ना, यहाँ पर ये रॉ मटेरियल है, इसको आप लोग, uh, लेबर और मशीन्स का यूज करके एक फाइनल प्रोडक्ट में कन्वर्ट करते हो। और यहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा उस प्रोडक्ट को बनाने से पहले हम लोग क्या-क्या चीज़ें करते हैं, उस प्रोडक्ट का डिजाइन भी बनाते हैं, ठीक है। तो डिजाइन, क्वालिटी कंट्रोल, ठीक है, एंड, uh, क्वालिटी एश्योरेंस, ठीक है, आप लोगों का और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप लोगों की किस चीज़ में यहाँ पर आती हैं, सारी चीज़ें आप लोगों की यहाँ पर सर्विसेज के अंडर में आती हैं, समझ गए ना। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा प्रोडक्ट एनालिसिस हो रहा है, रॉ मटेरियल की परचेजिंग, मार्केटिंग से लेके हर चीज़, प्रोडक्ट की सेल से रिलेटेड हर एक चीज़ आप लोगों की यहाँ पर सर्विसेज के अंडर में आती है। तो ये बात आप लोगों की यहाँ पर क्लियर हो रही होगी। नेक्स्ट आप लोग देखिए यहाँ पर रिसोर्सेज की जो बात कर रहा है, तो raw material, labour, machine, transportation system and capital, ये सब आप लोगों की क्या हो गए यहाँ पर रिसोर्सेस हो गए। अब इन सारी चीज़ों का प्रॉपर यूटिलाइजेशन कैसे करना है, ये सारी चीज़ें कौन करता है, प्रोडक्शन मैनेजमेंट का काम होता है ये चीज़ों को करना, ठीक है। तो रॉ मटेरियल किस क्वालिटी का परचेज कर रहे हो, ये सारी बातें आप लोगों की किसके अंडर में आ जाती हैं, यहाँ पर रिसोर्सेज के अंडर में आती हैं। अब एक बात देखिए आप लोग यहाँ पर, जैसे कि आप लोगों का ये प्रोडक्शन मैनेजमेंट का बात हो गया, डिजाइन में हम लोग क्या देखते हैं कि हम लोगों का जो प्रोडक्ट बना रहे हैं उसमें क्या-क्या प्रॉपर्टीज होनी चाहिए। जैसे कि आप लोगों ने मान के चलिए एक, आ, कोई, आ, मशीन बनाया, तो उस मशीन में ये भी देखोगे कि कितना लोड आप लोगों का वियर कर पाता है, क्या-क्या चीज़ें आप लोगों की वहाँ पर वो सस्टेन कर सकता है। तो इन सारी चीज़ों पर आप लोग वहाँ पर वर्क करते हो, तो वो आप कंसिडरेशन, ठीक है। ड्राइंग भी बनाते हो उसकी कि कौन सा चीज़ कहाँ पर कैसे करना है, ठीक है। बीच बीच में क्वालिटी को भी आप लोग कंट्रोल करते हो, अश्योर करते हो, क्योंकि आप लोगों के प्रोडक्ट का अगर क्वालिटी अच्छा नहीं होगा तो मार्केट में आप लोगों का सेल अच्छा नहीं होगा।
ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा, समझ गए ना। तो यहाँ पर आप लोगों को एक बात पता चल गई मोटा माटी कि यहाँ पर आप लोगों का ये जो प्रोडक्शन इंजीनियरिंग है ये बेसिकली दो पिलर से मिलके बना है, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस और प्रोडक्शन मैनेजमेंट। ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस करोगे तो रॉ मटेरियल, मशीन और लेबर तो आपकी नेसेसरी रिक्वायरमेंट है, ये तो रिसोर्सेज तो चाहिए ही चाहिए। लेकिन यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस और प्रोडक्शन मैनेजमेंट जो है ये आप लोगों के क्या हैं, एक तरीके से ये कह सकते हो दोनों दो पिलर हैं जिनके ऊपर ये खड़ा हुआ है, या कह सकते हो दो लेग्स हैं प्रोडक्शन इंजीनियर की, दो टांगे हैं जिस पर प्रोडक्शन इंजीनियरिंग खड़ा हुआ है। एम क्या है प्रोडक्शन इंजीनियरिंग को पढ़ने का, ये आप लोग देखिए। What is the aim of production engineering, अपन लोग क्यों पढ़ते हैं प्रोडक्शन इंजीनियरिंग को, ये देखना है। इसका कंट्री लेवल पर गोल क्या है। देखिए ये बातें मैं इसलिए कर रहा हूँ कि ये चीज़ें छूट जाती हैं, लेकिन बहुत बार इंटरव्यूअर्स पता है क्या करते हैं, what is the difference between production engineering and production process. आपसे सबसे पहले पूछेगा what is your favourite subject, और आपने कह दिया वहां पर my favourite subject is production, तो आपसे पूछेगा what is the difference between production engineering and production process. हम्म, हम लोग ब्लैंक हो जाते हैं, प्रोडक्शन इंजीनियरिंग क्या है, उल्टा सीधा बोलने लग जाते हैं। तो प्रॉपर एक आप लोगों को यहाँ पर डेफिनेशन पता होना चाहिए। मैं जो भी चीज़ें पढ़ाऊंगा उसके पीछे का रीजन जरूर होगा, समझ रहे हो ना। यहाँ पर अला बला कुछ नहीं चलेगा, जो काम की चीज़ें हैं वही आप लोगों की चलेंगे, ये ध्यान रखिएगा। कंट्री लेवल गोल क्या होता है, to increase growth and development of any country. आप लोगों का यहाँ पर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट किसी भी कंट्री का इंक्रीज करने के लिए, समझ रहे हो, हम लोग प्रोडक्शन इंजीनियरिंग की बात करते हैं। देखिए किसी भी कंट्री में ग्रोथ कब होता है, जब वहां पर इंडस्ट्रीज होंगी, ठीक है। इंडस्ट्री जो है वो टैक्स पे करेंगी, सरकार के पास टैक्स पहुंचेगा और उससे क्या होगा, वहां पर डेवलपमेंट होगा। तो ये सारी चीजें आप लोगों की वहां पर होंगी, समझ रहे हो। अगर आप लोगों का कोई भी कंट्री है और उसमें इंडस्ट्री नहीं है तो वो कंट्री का जीडीपी बहुत कम है। जैसे कि मैं आप लोगों को बता देता हूं, आप लोगों के जैसे ये अफ्रीकन कंट्रीज को ले लो, नाइजीरिया, केन्या और ये सारी कंट्रीज जो हैं ये बहुत ही ज़्यादा पुअर कंट्रीज हैं, ठीक है। और अपन लोग बात करें यूएसए, चाइना और ये जितनी भी कंट्री हैं, जापान और जर्मनी, इन सारी कंट्रीज का ग्रेट ग्रोथ रेट जो है वो इनसे ज़्यादा है, क्योंकि वहाँ पर इंडस्ट्रीज का स्टेबलाइजमेंट ज़्यादा है, ठीक है। वहाँ पर गवर्नमेंट के पास टैक्स आता है तो कंट्री में डेवलपमेंट में भी पैसा लगता है, वहाँ की ग्रोथ में भी पैसा लगता है, समझ रहे हो। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। दूसरा, आप लोगों का लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड भी किस पे डिपेंड करता है, प्रोडक्शन इंजीनियरिंग पे डिपेंड करता है, ठीक है। जैसे कि लोगों के पास में जॉब होगा तो वो उसका टैक्स पे करेंगे, टैक्स पे करेंगे तो उनके पास में क्या होगा, गवर्नमेंट के पास में पैसा बढ़ेगा। दूसरा, अगर मान के चलिए कोई बंदा है, उसके पास में जॉब है, वो जॉब कर रहा है और एक आदमी बेरोजगार है, तो जो जॉब कर रहा है उसके पास में अच्छी खासी अगर सैलरी आ रही है तो वो अच्छे कपड़े, अच्छे जूते और अच्छी तरीके से रहन सहन करेगा, अच्छा घर रखेगा, अपनी सारी सुविधाएँ अच्छे से करेगा। और जिसके पास में जॉब नहीं है वो कंजूसी करेगा कि यार मैं ये काम करूँ कि नहीं करूँ। हम्म, तो ये सारी चीज़ें आप लोगों की किस पे डिपेंड करती हैं? ये डिपेंड करती हैं एम्प्लॉयमेंट पर। और एम्प्लॉयमेंट तब तक नहीं हो सकता जब तक कि आप लोगों के इंडस्ट्रीज ना हो। समझ रहे हो ना? जब तक आप लोगों की इंडस्ट्री नहीं होंगी तब तक आप लोगों का यहाँ पर डेवलपमेंट नहीं होगा। तो किसी भी कंट्री का जो डेवलपमेंट है वो इंडस्ट्रीज पर बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। समझ रहे हो? आप लोगों का कोई भी डिपार्टमेंट है, एजुकेशन डिपार्टमेंट हो गया या आप लोगों का मान के चलिए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट हो गया, ये सारी चीज़ें तभी तो अच्छे से प्रॉपर रन कर रही हैं। हम लोग तभी तो पढ़ रहे हैं कि हमारे पास में एक जॉब होगा। हम गवर्नमेंट सेक्टर में भी बात करें तो अगर देखा जाए कि पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट है, वो भी एक तरीके का इंडस्ट्री है। कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट है, कंस्ट्रक्शन का काम करता है, ठीक है। रोड वाला डिपार्टमेंट है, ट्रांसपोर्टेशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए रोड्स वगैरह बनते हैं, तो वो भी एक इंडस्ट्री है आप लोगों का। वहाँ से भी गवर्नमेंट के पास में टैक्स जाता है, रोड बनता है, टोल टैक्स जाता है, ठीक है, तभी तो डेवलपमेंट हो रहा है आप लोगों का। हम्म, आ, अगर आप लोग अगर तीस चालीस साल पहले देखोगे तो आप लोगों ने एक चीज़ देखी होगी, पहले के टाइम पे आप लोगों को लग रहा है लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड हमारी कंट्री का डे बाई डे इंक्रीज कर रहा है, ऐसा नहीं है, लेकिन थोड़ा सा अभी कुछ टाइम से रुक गया है वो। आप लोग थोड़ा सा अगर कोशिश करोगे तो फिर दोबारा लाइन लेंथ पर आएगा। तो आप लोगों ने देखा होगा बीस तीस साल पहले की अगर बात करें तो आप लोगों ने देखा होगा किसी गांव वगैरह के लिए जैसे जाते थे तो कच्ची रोड्स होती थी, लेकिन आज के टाइम पर आप लोग देखोगे हर जगह की कनेक्टिविटी के लिए पक्की रोड्स भी बन गई हैं। पहले इलेक्ट्रिसिटी, पहले पता है ऐसा होता था, आज से अगर पंद्रह बीस साल पहले की भी अगर बात कर लें तो पंद्रह साल पहले भी लाइट आती थी तो शोर हो जाता था पूरे गांव में, अरे लाइट आ गई, लाइट आ गई, बल्ब जल गया था, जल जाता था तो ठीक है। लेकिन आज के टाइम पर आप लोग देखते हो हर जगह लगभग बीस बाईस घंटे आप लोगों का लाइट आ रहा है। सिटीज़ में तो आप लोगों का जैसे कि बात करो तो ट्वेंटी फोर आवर्स का भी लाइट का कनेक्टिविटी रहता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों ने देखा होगा, पहले लोगों के पास में इन्वर्टर वगैरह नहीं होते थे, आज के टाइम पे सब लोग इन सब चीज़ों का यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो ये किसकी वजह से हो रहा है? कंट्री में इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, लोगों के पास में काम आया। पहले आप लोग देखते थे ऐसा हो जाता था, कल्चर से जुड़ा रहना चाहिए था, लेकिन कुछ चीज़ें बहुत ठीक भी थीं। पहले आप लोग देखते थे क्या होता था, घर में एक या दो बंदे कमाते थे, पाँच छः बंदे उन पर डिपेंड रहते थे और अपना आराम से काम चलता रहता था, किसी को ज़्यादा दिक्कत नहीं होती थी। लेकिन आज के टाइम पर देखा जाए हर बंदा कमा रहा है, फिर भी लगता है कि अभी कमी पड़ी हुई है, क्योंकि हम लोगों की डिजायर जो हैं वो इन्हेंस हो रही हैं, समझ गए। और उसी तरीके से हाँ, अब लाइट नहीं होती है बंद। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलती हैं। तो इन सारी चीज़ों में एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है आप लोगों का प्रोडक्शन इंजीनियरिंग। आप लोग देखो तो बैकबोन है किसी भी कंट्री के लिए। आज भी जिन कंट्रीज में इंडस्ट्री नहीं है वहाँ पर ये प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है। हाँ, तो ये चीज़ होता था पहले, बहुत लाइट वगैरह जाती थी। आज के टाइम पर इन सारी चीज़ों में तो ये इलेक्ट्रिसिटी भी एक तरीके का इंडस्ट्री है, इसमें भी ग्रोथ हुआ है, तो इन सारी चीज़ों का बेनिफिट भी आप लोगों को मिल रहा है, ठीक है। लोगों को एम्प्लॉयमेंट तभी मिलता है जब इंडस्ट्री होती है, क्रिएशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट इंडस्ट्रीज़ की वजह से होता है। तो इन सारी चीज़ों को आप लोगों को देखना होगा, जिससे कि आप लोगों का देखिए जॉब कम करना किसी भी कंट्री के लिए सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा जो भी बंदा जॉब करता है वो सारा पैसा खर्च ही कर देता है ना, मार्केट में फ्लो करता है या कुछ स्टोर भी कर लेता है, वो ठीक है, लेकिन सारी चीज़ें एक तरीके से बैलेंस्ड रहती हैं, ठीक है, फ्लो बढ़ता है। और लेकिन अगर देखा जाए इंडस्ट्रीज़ के लिए प्रॉपर एक अच्छा माहौल ना हो किसी कंट्री में, सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें प्रॉब्लमेटिक हों, तो वहाँ पर ग्रोथ रुक जाता है कहीं ना कहीं, ठीक है। तो पॉलिसीज जो हैं किसी भी कंट्रीज में बहुत अच्छी होनी चाहिए, तभी सारी चीज़ें आप लोगों की अच्छी होती हैं। तो यहाँ पर to increase growth and development of any country, ये बात आप लोगों का क्लियर हो गया यहाँ पर। तो किस चीज़ पर किसी भी कंट्री का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट डिपेंड करता है, ये बात क्लियर हो गया। ये कुछ कुछ चीज़ें इकोनॉमिक्स जैसी हैं प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में, और रियलिटी में ही आप लोगों का ये इन इकोनॉमिक्स यहाँ पर काम करता है, समझ रहे हो। इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट काम करता है, इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी भी आप लोगों को पढ़नी है। जब मैनेजमेंट पढ़ोगे तो ऐसी ही बातें आप लोगों को सुनना पड़ा करेंगी बहुत ज़्यादा। क्रिएशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट आप लोगों का समझ में आ गया, लोगों के पास नौकरी होगी तभी तो अच्छे जूते कपड़े पहनेगा, तभी तो आ, किसी भी कंट्री का लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड बढ़ेगा। तो नेक्स्ट देखिए आप लोगों का इंडस्ट्रियल लेवल गोल क्या होता है, किसी भी कंट्री की ओवरऑल एफिशिएंसी को इंक्रीज करना, ठीक है। जैसे कि आप लोग किसी भी इंडस्ट्री में देख रहे हो कोई भी प्रोडक्ट बन रहा है, वहाँ पर आप लोगों ने जो भी रॉ मटेरियल दिया उस रॉ मटेरियल का ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट में कन्वर्ट होना, वेस्टेज को मिनिमाइज करके, वो आप लोगों का वहाँ की एफिशिएंसी को एनहेंस करने के जैसा होता है। तो to increase overall efficiency, to increase effectiveness of the product, किसी भी प्रोडक्ट का इफेक्टिवनेस को इंक्रीज करना। आप लोग देखते हो ना DMRC में आजकल प्रोडक्शन मैनेजमेंट से भी क्वेश्चंस पूछे जाने लगे हैं बहुत सारे, स्टेट के एग्जाम्स में भी आप लोगों के इंडस्ट्रियल से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग भी आप लोगों को कंप्लीट कराया जाएगा, जो कि आप लोगों का प्रोडक्शन इंजीनियरिंग के ही अंडर में आएगा। नेक्स्ट देखिए, to increase effectiveness of the product, to improve estimated time and cost, ठीक है। इफेक्टिवनेस ऑफ द प्रोडक्ट का यहाँ पर मतलब क्या है, ये बात आप लोग देखिए। जैसे कि आप लोग एक चीज़ देखते हो, किसी भी हम लोग यहाँ पर बात करें प्रोडक्ट की, तो उसका अगर क्वालिटी अच्छा ना हो, आप लोग जैसे मार्केट में गए, हर चीज़ को समझते चलिए। देखिए ओवरऑल एफिशिएंसी का मतलब क्या हुआ कि हम लोग यहाँ पर लॉसेस को मिनिमाइज कर देते हैं तो एफिशिएंसी एनहेंस कर जाता है। नेक्स्ट आप लोगों का यहाँ पर पॉइंट किसकी बात कर रहा है, ये increase effectiveness of the product. तो आप लोगों के प्रोडक्ट का इफेक्टिवनेस कब इंक्रीज करता है, ये आप लोगों को यहाँ पर देखना है। इफेक्टिवनेस तब इंक्रीज करता है जैसे कि आप लोग उसकी अच्छी क्वालिटी को मेंटेन करके रखो। मार्केट में आप लोगों के सेम कॉस्ट के दो प्रोडक्ट हैं, ठीक है, सेम कॉस्ट के दो प्रोडक्ट हैं आप लोगों के, आप मार्केट में उनको परचेज करने गए, एक का क्वालिटी जो है वो दूसरे के क्वालिटी के जैसा ही है, लेकिन कॉस्ट में वेरिएशन ज़्यादा है, कॉस्ट एक का ज़्यादा है एक का कम है। तो आप लोग किस प्रोडक्ट को वहाँ पर परचेज करोगे ये बताओ, जो सस्ता होगा उसको या महँगा होगा उसको? क्वालिटी दोनों का सेम है ये मान के चलिए, किसको आप लोग परचेज करोगे? जैसे कि आप लोग मान लो, हालाँकि दोनों एक ही कंपनी के प्रोडक्ट हैं, अमूल और मदर डेयरी, आप लोग दूध लेने के लिए गए, दोनों का आप लोगों को पता है लगभग मिल्क का क्वालिटी जो है वो सेम है। एक अगर दे आपको बीस रुपये का आधा किलो और एक दे पच्चीस का आधा किलो, तो आप किसको प्रेफर करोगे, पच्चीस वाले को या बीस वाले को? कम वाले को करोगे ना। तो ये चीज़ आप लोगों को यहाँ पर क्लियरली पता चल गई। लेकिन एक बात आप लोग देखो, अब यहाँ पर ये चीज़ तो मैंने एक दूसरा फैक्टर बताया, कॉस्ट वाला यहाँ पर मैंने बता दिया, ये चीज़ आपको पता चल गया। अगर आप लोगों का क्वालिटी खराब है और रेट सेम है, एक प्रोडक्ट का क्वालिटी खराब है और एक का अच्छा है, रेट दोनों का सेम है, तब आप लोग किसको प्रेफरेंस दोगे? किसको प्रेफरेंस दोगे? बिल्कुल अमृत, बिल्कुल सही कह रहे हो आप, सस्ते वाले को प्रेफरेंस देंगे। और दूसरे केस में आप लोग किसको प्रेफरेंस दोगे? जब आप लोगों का वहाँ पर क्वालिटी और जब कॉस्ट का मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, तो उस केस में किस चीज़ को आप लोग यहाँ पर देखोगे, ये बताइए आप लोग। जैसे कि दोनों का कॉस्टिंग का अगर हम लोग यहाँ पर बात करें, ठीक है, कॉस्टिंग दोनों का सेम है और एक का क्वालिटी अच्छा है और एक का बेकार है, तब अच्छे क्वालिटी वाले को प्रेफरेंस दोगे या कम वाले को प्रेफरेंस दोगे? तब आप लोग हमेशा अच्छे वाले को प्रेफरेंस दोगे, क्योंकि आप लोग नहीं चाहते हो कि बेकार क्वालिटी का प्रोडक्ट आप लोग परचेज करके लाओ। तो एक बात आप लोगों को यहाँ पर यह पता चल गई क्लियरली, ठीक है, गुड क्वालिटी वाले को। तो अगर हम लोग अपने प्रोडक्ट का क्वालिटी अच्छा नहीं रखेंगे तो मार्केट में हमारे प्रोडक्ट को कस्टमर लेना बंद कर देगा, और आपके प्रोडक्ट को लेना जब कस्टमर बंद कर देगा तो आप लोगों की सेल कम हो जाएगी, सेल कम होगी तो आप लोगों की मार्केट में डिमांड घट जाएगी, और मार्केट में आपकी डिमांड घटेगी तो आप लोगों की जो टर्नओवर है इंडस्ट्री का, वो टर्नओवर भी डाउन कर जाएगा और आप लॉस में जाओगे और धीरे-धीरे आपको अपनी कंपनी को बंद करना पड़ जाएगा। इसीलिए कभी भी क्वालिटी से खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पर आप लोगों का किसी भी कंट्री इंडस्ट्री का गोल क्या होना चाहिए कि हम लोगों को क्वालिटी को और इफेक्टिवनेस को इंक्रीज और एनहेंस करके रखना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, to improve estimated time and cost.
यहाँ पर आप लोगों का एस्टिमेटेड टाइम एंड कॉस्ट वाला बात, कॉस्ट का तो मैं आप लोगों को बता दिया हूँ अभी थोड़ा सा, ठीक है। टाइम का देखिए, यहाँ पर आप लोग देखिए, आप लोग एस्टिमेटेड टाइम एंड कॉस्ट ये कैसे बात कर रहे हो, आप लोगों को टाइमली प्रोडक्ट का डिलीवर भी करना जरूरी होता है। जैसे कि आपने मान के चलिए, एक मैं छोटा सा एग्जांपल लेता हूँ, जैसे कोई भी इंडस्ट्री है वो कोई भी फाइनल प्रोडक्ट बनाती है, अगर उसके वेंडर्स उसके पास में उसका प्रोडक्ट टाइमली नहीं डिलीवर करेंगे तो उसका जो खुद का जो लाइन लेंथ है वो ख़राब हो जाएगा, उसके लेबर फ्री बैठी रहेगी, उसकी भी कॉस्ट जाएगी और वो कस्टमर को भी टाइमली प्रोडक्ट डिलीवर नहीं कर पाएगा। तो इस तरीके से भी कंपनी का जो नाम है वो ख़राब होगा कि यार वो तो टाइमली प्रोडक्ट ही डिलीवर नहीं करता, ठीक है। जैसे कि आप एक एग्जांपल लेके चलो, आपकी शादी है और लड़की वाले चाह रहे हैं, हालाँकि दहेज देना गलत बात है, बट मैं तो इसके फेवर में बिल्कुल नहीं रहता हूँ दहेज वगैरह के में, तो दहेज बहुत बेकार चीज़ होती है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। लेकिन मान के चलिए कोई नहीं माना है, अपनी लड़की की शादी में कार दे रहा है, ठीक है, और वो कार दे रहा है, जैसे कि हम सपोज दैट एग्जांपल ले लेते हैं मारुति का, ठीक है, ये बस एक एग्जांपल के तौर पे बात है, मैं मारुति का कोई क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ, टाइमली डिलीवर करता है, सारी चीज़ें होंगी, लेकिन मैं एक जस्ट एग्जांपल दे रहा दे रहा हूँ आप लोगों को। जैसे कि हम लोगों ने मारुति की बात करी, मारुति की कार बुक की, और वो कार चाहे परफॉर्मेंस वाइज अच्छी हो, समझ गए बात को, लेकिन अगर शादी वाले दिन डिलीवर ना हो तो उस लड़की वाले की बेइज्जती हो जाएगी और लड़के वाले की भी हो जाएगी, क्योंकि उसने यार दोस्तों में कह दिया था कि कार मिल रही है, हैं? वो बंदा जिंदगी भर मारुति की बुराई करता रहेगा, ये नहीं कहेगा कि मारुति अच्छा है, क्या कहेगा, अरे साला बहुत बेकार कंपनी है और ये है वो है। उसकी एडिशनली जो कमियां नहीं होंगी उन कमियों को भी बताना स्टार्ट कर देगा, क्योंकि उसकी उस कार ने बेइज्जती कराई है। तो आप लोगों को पता है कितना फ़र्क पड़ता है टाइमली अगर कोई चीज़ डिलीवर ना हो तो उस टाइम पर पेन समझ में आता है कि नहीं आता, कि बहुत सारे समाज समाज का डर जो है वो आदमी के माइंड में इंप्रेशन एक अलग टाइप का वहाँ पर छोड़ देता है। तो ये चीज़ होती है कि नहीं होती? तो इसी तरीके से आप लोगों को पता चल गया होगा यहाँ पर कि एस्टिमेटेड टाइम के दौरान आप लोगों का प्रोडक्ट का डिलीवर होना ज़रूरी होता है, और एस्टिमेटेड टाइम के अंडर ही आप लोगों का जैसे कि कोर्स कंप्लीट नहीं कराया जाए, जैसे कि हमने अभी Unacademy वाले ऐप पर अपना प्लस कोर्स में कास्टिंग का सब्जेक्ट स्टार्ट किए थे, जो टाइम स्पेन था उसी में हमने कि भाई इतने आ, मतलब हमने टाइम लिया था कि इसमें हमको कास्टिंग कंप्लीट करना है, उसी में कंप्लीट किया। अगर हम लोग नहीं करते तो यहाँ पर जैसे कि ये देख रहे हो सुप्रिया, महीन और भी जो बच्चे हैं जो यूट्यूब पे भी अब क्लास करने आ रहे हैं, नया channel है मेरे लिए तो आज पहला क्लास है, तो ये लोग यहाँ भी यहाँ पे भी आके जुड़ गए हैं। इन लोगों को सही लगा कि चलो सर जो कमिटमेंट कर रहे हैं उस तरीके से सारी चीज़ें हो रही हैं, और इन बच्चों के जो क्वेश्चंस हैं ये क्वेश्चंस भी आप लोगों के हो रहे हैं, ठीक है।
हाँ, ऑर्डर ऑनलाइन में कोई नहीं आता है टाइम पर तो ऑर्डर को कैंसिल कर देते हैं। तो ऐसे ही आप लोगों के पढ़ाई के टाइम पे भी होता है कि अगर कोई टीचर आपका syllabus टाइमली कंप्लीट ना करे तो आप लोगों को लगेगा अरे यार बेकार है, कुछ नहीं है। आपका एग्जाम निकल जाए उसके बाद में syllabus को कंप्लीट करने का क्या मतलब हुआ है। तो सारी चीज़ें आप लोगों की यहाँ पर एक अफेक्ट डालती हैं चीज़ों पर, समझ रहे हो ना। आप लोगों का सारा कुछ अच्छा रहेगा तो आप लोग औरों को भी रिकमेंड करोगे कि चलो भाई सर का जो है क्वालिटी भी अच्छा है पढ़ाने का और टाइमली syllabus भी कंप्लीट हो रहा है, तो यह सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर अच्छी रहेंगी। तो इन सारी चीज़ों को भी आप लोग देखते रहोगे यहाँ पर। तो टाइम एंड कॉस्ट, कॉस्ट भी आप लोगों को जैसे कि मान के चलिए एक जगह कॉस्ट देखिए आप लोगों को क्वालिटी जब यहाँ पर मिलती है अच्छी, ठीक है, और कॉस्ट भी मिले कम, तो आप लोग यहाँ पर प्रेफरेंस दोगे। अगर आप लोगों को क्वालिटी बेकार और कॉस्ट हो ज़्यादा तो आप लोग नहीं दोगे प्रेफरेंस। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों की यहाँ पर क्या करती हैं, अफेक्ट करती हैं चीज़ों को। नेक्स्ट देखिए, टू इंक्रीज कस्टमर सेटिस्फैक्शन, ठीक है, तो आप लोगों का अगर कस्टमर सेटिस्फैक्शन भी इंक्रीज करना है, जैसे कि आफ्टर द, जैसे कि आप लोगों का कोर्स कंप्लीट हो गया, ठीक है, प्लस में हमने कोर्स कंप्लीट कर दिया, अब स्पेशल क्लासेस में हम लोग क्या कर रहे हैं, आप लोगों को एक्स्ट्रा सर्विस प्रोवाइड करा रहे हैं। जैसे कंपनी प्रोवाइड कराती हैं कि तीन सर्विस फ्री, चार सर्विस फ्री, हम लोग क्या करते हैं, क्वेश्चन सीरीज फ्री है। तो इस तरीके से आप लोगों को क्या मिल रहा है, एक कस्टमर सेटिस्फैक्शन है। यू आर, आप कस्टमर तो आपको खैर नहीं बोलना है, शिष्य और गुरु का तो एक अलग ही रिश्ता बन जाता है। हालाँकि आते आप लोग कस्टमर की तरह हो, लेकिन एक रिश्ता अलग टाइप का डेवलप करके चले जाते हो, खासकर टीचर के साथ में। तो ये चीज़ तो एक अलग होती ही है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर अफेक्ट करती हैं। तो जैसे कि हाँ, थैंक यू बच्चे। तो यहाँ पर हम लोग जो बात करते हैं कस्टमर सेटिस्फैक्शन की, तो इसमें क्या होता है, जैसे कि आपने कोई मान के चलिए टीवी खरीदा, ठीक है, और आपने फ़ोन किया कि अरे भाई मेरा टीवी में प्रॉब्लम आ गया है और इसका थोड़ा सा सर्विसिंग कर जाइए, और वो जिस दिन आना था वो नहीं आया, और आपका जो फेवरेट नाटक जो चल रहा है शाम को, और वो नाटक आप लोगों को अच्छे से नहीं देखने को मिल पाया, तो आप लोग क्या सोचोगे, अरे यार ये कंपनी तो बहुत बेकार है, चार लोगों में उसकी बुराई कर दोगे, तो दूसरा बंदा भी उससे अफेक्ट होगा, कंपनी की सेल डाउन करेगा। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों की यहाँ पर अफेक्ट करती हैं, समझ गए ना। तो इन सारी चीज़ों से आप लोगों को आ, हैंडल करने के लिए प्रोडक्शन मैनेजमेंट इन सारी चीज़ों पर काम करता है, क्योंकि कस्टमर से फीडबैक भी लेता है, क्या चीज़ें हैं क्या नहीं है। सर्विस सेंटर भी बनाए जाते हैं, आप लोगों ने देखा होगा, आप लोगों के कस्टमर केयर भी बनाए जाते हैं, कस्टमर फीडबैक भी लिया जाता है, आप लोगों से पूछा जाता है टाइमली कि कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें हो रही हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों की यहाँ पर मैटर करती हैं।
ठीक है, ये सारी चीजें आप लोगों की क्लियर हो गई। तो आफ्टर द सेल भी अगर आप लोगों को कोई सेल जैसे आप लोगों का हो गया और उसके बाद भी अगर आप लोगों को कोई सर्विस प्रोवाइड करा रहा है तो आप लोगों को मन खुश रहेगा कि यार देखो इसका सर्विस बहुत अच्छा है, फ्री दे देता है कुछ चीज़ें तो और अच्छा लगता है, या हमारी टेंडेंसी बनी हुई है थोड़ी सी। चलिए कोई बात नहीं है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर प्रोडक्शन इंजीनियरिंग जो है क्या होता है अब आप लोग देखते चलिए। यहाँ पर production engineering is stood on two pillars. First one is the manufacturing process and second one is the production management. तो ये आप लोगों का दो पिलर पर खड़ा हुआ है, एक आप लोगों का होता है मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस और एक होता है प्रोडक्शन मैनेजमेंट। ये बात हम लोग आगे बता ही चुके हैं। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर आप लोगों का ये मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस क्या होता है, जस्ट डेफिनेशन देख रहे हैं। कल आप लोगों का मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस से इंट्रोडक्शन या basics of manufacturing process start करने वाला हूं और वो चीज़ें आप लोगों की और यहाँ पर अफेक्ट डालेंगी आपकी चीज़ों पर, देखिएगा आप लोग। तो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में देखिए, मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग और the manufacturing process are the steps through which raw materials are transformed into a final product. इसका आज मैं बस डेफिनेशन बता रहा हूँ, इसको कल बहुत ही बेहतरीन ढंग से सीखेंगे। ये मान के चलिए यहाँ पे एक एक चीज आप लोगों की बहुत अच्छे तरीके से कराई जाएगी, समझ गए ना। The manufacturing process begins with the product design and materials specification which the product is made. तो दूसरी लैंग्वेज में बिल्कुल साधारण भाषा में आप ये भी बोल सकते हो कि आप लोगों का मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस क्या होता है। Raw material is converted into, raw material जो आप लोगों का होता है वो किसमें कन्वर्ट होता है यहाँ पर, raw material is converted into finished और semi finished product by the application of some additional values और प्रोसेसेस। ठीक है, और जो ये एडिशनल वैल्यूज और प्रोसेसेस अप्लाई की जाती हैं यही आप लोगों की मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस बोली जाती हैं। यानी कि किसी भी एक रॉ मटेरियल या सेमी फिनिश्ड प्रोडक्ट को आप लोग किसमें कन्वर्ट कर रहे हो, एक फाइनल प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर रहे हो। तो ये जो आप लोगों का फाइनल प्रोडक्ट में जो कन्वर्जन जो हुआ और उसको कन्वर्ट करने के लिए जितनी भी आप लोगों की प्रोसेस अप्लाई हुई वो प्रोसेस आप लोगों की बोली जाती है क्या, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस। समझ गए। और प्रोडक्ट की वैल्यू को एनहेंस करता है मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस। अभी जिस रॉ मटेरियल की कीमत एक या दो रुपया थी और उसकी कीमत बढ़ के कितनी हो गई आप लोगों की, आ, उसकी कीमत आप लोगों की पचास या सौ रुपया हो जाती है। तो वैल्यू को भी ये क्या करता है, एनहेंस करता है। इसीलिए बोला जाता है manufacturing process is the value addition process. ठीक है, इसके बारे में आप डिटेल में कल जाएंगे। अभी जस्ट एक ओवरव्यू देख रहे हैं हम लोग प्रोडक्शन इंजीनियरिंग का कि उसमें क्या-क्या चीजें आप लोगों की आती हैं। तो मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्शन मैनेजमेंट। नेक्स्ट देखिए प्रोडक्शन मैनेजमेंट क्या होता है। तो ये बात आप लोगों को यहाँ पर पता चल गई ना, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस क्या होता है। नेक्स्ट देखिए प्रोडक्शन मैनेजमेंट क्या होता है। देखिए Production management means planning, organising, directing and controlling of production activities. Controlling of production activities का मतलब समझ रहे हो? Quality control and quality assurance की बात कर रहा है ये। किसकी बात कर रहा है? Quality control and quality assurance की बात कर रहा है ये आप लोगों की यहाँ पर। समझ गए मेरी बात को? किसकी बात कर रहा है ये? Quality control and quality assurance की बात कर रहा है। समझ में आ रही है ना चीजें आप लोगों को? कोई दिक्कत तो नहीं है ना? एक मिनट, चल रहा है ना सब कुछ ठीक ठाक? मुझे बता देना कमेंट करके आप लोग, कहीं चीजें दिक्कत दे रही हो आपको और आप बताओ नहीं मुझे तो बताते चलना है आप लोगों को सारी चीजों को। तो production management means planning, organising, directing and controlling of product activities. Production management deals with the converting raw material into finished goods और प्रोडक्ट। ठीक है, तो जो आप लोगों के रॉ मटेरियल से फाइनल प्रोडक्ट तक जो भी आप लोगों का यहाँ पर रॉ मटेरियल जो है वो कन्वर्ट हो रहा है किसमें, फाइनल प्रोडक्ट में। तो जो भी चीजें वहां पर हो रही हैं उन सारी चीजों को मैनेज करने का काम करता है आप लोगों का प्रोडक्शन मैनेजमेंट। कौन करता है उन सारी चीजों को मैनेज करने का काम? प्रोडक्शन मैनेजमेंट करता है। ठीक है, तो यहां पर जैसे कि क्या-क्या चीजों पर काम करता है देखिए आप लोग, डिजाइन एंड डेवलपमेंट, क्या प्रोडक्ट आपको बनाना है according to the human need. Human need मतलब समझ रहे हो, कस्टमर नीड। कस्टमर जो नीड अपना, अ, जनरेट करता है उस नीड के अकॉर्डिंग आप लोग वहां पर डिजाइन करते हो। ठीक है, हाँ शर्माना नहीं है बिल्कुल भी, कोई भी प्रॉब्लम हो तुरंत बताना। तो डिजाइन एंड डेवलपमेंट जो है वो आप लोगों को यहाँ पर पता चल गया। तो अकॉर्डिंग टू द, और डिजाइन में आप लोगों का और भी चीज आती हैं। ठीक है, आप लोगों को डिजाइन क्राइटेरिया में, में ये भी देखना होता है, कोई भी प्रोडक्ट बना रहे हैं कि ये भाई जैसे मान के चलिए आप लोगों ने एक चेयर बनाया, चेयर इज अ प्रोडक्ट। अब इस चेयर पर कौन बैठ पाएगा? जैसे कि एक ह्यूमन बीइंग का जितना वेट होता है उसका आप लोग डेढ़ या टू टाइम्स तक वेट वो सस्टेन कर ले इतना रखते हो, लेकिन अगर उस पर आके कोई हाथी बैठ गया तो क्या होगा? आप लोगों ने हाथी के वेट के अकॉर्डिंग तो वहां पर डिजाइन कंसिडरेशन नहीं किया था। तो according to the human requirement या ह्यूमन नीड हम लोग डिजाइन कंसिडरेशन करते हैं। जैसे मान के चलिए कोई ब्रिज बनाया आपने, उस पर इतने देखा होगा कैपेसिटी इतने टन, जितना टन रखा होता है उससे दो ढाई, अ, टाइम्स, टू या टू पॉइंट फाइव टाइम्स ज़्यादा लोड वियरेबल कैपेबिलिटी का अपन लोग डिजाइन करते हैं। लेकिन फिर भी लोग अगर उससे ज़्यादा अगर वहाँ से लेके जाने लगते हैं तो प्रॉब्लम क्रिएट होती है। समझ गए? तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को वहाँ पर देखनी होती हैं। समझ गए ना? तो डिजाइन कंसिडरेशन में आप लोगों को मैकेनिकल प्रॉपर्टीज को भी सेटिस्फाइड करना है आप लोगों को, फिजिकल प्रॉपर्टीज को भी, फिजिकल मतलब उसका शेप, साइज और लुक एंड अपीयरेंस भी अच्छा होना चाहिए। जैसे कि कोई कार बनाया आपका तो उसका देखने में लुक एंड फील अच्छा होना चाहिए। ये भी होना चाहिए कि इतना सीटर है तो इतना लोड ये सस्टेन कर ले। इसी हिसाब से ही तो आप लोग सीसी का इंजन बनाते हो कि इतने सीसी का इंजन है ये, ठीक है। नेक्स्ट आप लोग देखिए यहाँ पर प्लानिंग एंड कंट्रोल, ठीक है। प्रोडक्शन प्लानिंग एंड कंट्रोल का मतलब क्या होता है? प्लानिंग आप लोगों का क्या कहता है, जैसे कि मान के चलिए आप लोगों का एक रॉ मटेरियल है, यानी कि सिलेक्शन ऑफ प्रोसेस भी इसके अंदर अंडर में आता है, और इससे आप लोगों का यहाँ पर क्या बन रहा है, ये फाइनल प्रोडक्ट बन रहा है। क्या बन रहा है, एक फाइनल प्रोडक्ट बन रहा है। तो इस फाइनल प्रोडक्ट को यहाँ पर कन्वर्ट करने के लिए ये आप लोग देखते चलिए, यहाँ पर इस रॉ मटेरियल को फाइनल प्रोडक्ट में कन्वर्ट करने के लिए आप लोगों के पास में बहुत सारी प्रोसेसेस हैं, ठीक है। जैसे कि मान के चलिए एक प्रोसेस फर्स्ट भी है, प्रोसेस सेकंड भी है, तो यहाँ से आप लोगों को सिलेक्शन ऑफ प्रोसेसेस के बारे में भी पता चलता है। यहाँ पर जैसे कि पी फोर्थ, पी फाइव, ये अलग-अलग प्रोसेस हैं और प्रोडक्ट एक जैसा ही यहाँ पर बन के आ रहा है। थोड़े बहुत वेरिएशन तो होंगे ही, लेकिन आप लोग यहाँ पर कैसे सेलेक्ट करोगे, किसको प्रोसेस को ऑप्ट करने में, मतलब किस प्रोसेस को चूज करने में यहाँ पर आप लोगों का कॉस्ट और टाइम कम आ रहा है। प्रोडक्शन कॉस्ट की बात हो रही है, प्रोडक्शन कॉस्ट जितना कम आएगा उतना ज़्यादा आप लोगों को प्रॉफिटेबिलिटी मिलेगी, प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट ज़्यादा होगा तो आप लोगों को बेनिफिट मिलेगा ना, और आप लोगों को बेनिफिट मिलेगा तो आप लोगों का यहाँ पर ग्रोथ भी होगा। समझ गए? तो ये सारी चीज़ें आप लोगों की यहाँ पर इम्प्लीमेंटेशन में लाई जाती हैं, ठीक है। तो कौन सा आप लोगों को टाइम एंड कॉस्ट को यहाँ पर अपन लोग देखते हैं। नेक्स्ट आप लोगों का है इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द प्लान, क्या प्लान आप लोग इम्प्लीमेंटेशन में लेके आने वाले हो, ठीक है। नेक्स्ट है आप लोगों का एडमिनिस्ट्रेशन एंड कोऑर्डिनेशन, ठीक है। यहाँ पर आप लोग एडमिनिस्ट्रेशन एंड कोऑर्डिनेशन को भी देखोगे, गेट रियल टाइम इनसाइट्स को भी देखोगे, फ्लेक्सिबल राउटिंग को भी देखोगे और प्रॉपर मॉनिटरिंग भी आप लोगों का होना चाहिए। देखिए जैसे कि इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द प्लान का मतलब ये हो गया, जो भी प्रोसेस और जो भी चीज़ें आप लोग यहाँ पर कर रहे हो तो उनका प्रॉपर सिलेक्शन करना, प्रॉपर सिलेक्शन नहीं करोगे तो थोड़ा प्रॉब्लम होगा। दूसरा आप लोगों का यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन एंड कोऑर्डिनेशन का मतलब ये होगा कि आप लोगों का अलग-अलग, जैसे कि HR department, production department, sales department, marketing department, इन सब डिपार्टमेंट्स के साथ में कोऑर्डिनेशन भी होना चाहिए। कितना डिमांड और सप्लाई आप लोगों को रखना है, उन सारी चीज़ों को यहाँ पर लेबर से काम करवाना है, इन सारी चीज़ों को रखने के लिए आप लोगों को एडमिनिस्ट्रेशन, जैसे कि लेबर से काम कराना है तो प्रोडक्शन मैनेजमेंट के साथ में भी कोऑर्डिनेशन बैठाना पड़ेगा। तो एक प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन कोऑर्डिनेशन का भी काम प्रोडक्शन मैनेजमेंट ही करता है। गेट रियल टाइम इनसाइट, आप लोग जब एडमिनिस्ट्रेशन में, अ, कोऑर्डिनेशन प्रॉपर रखोगे तो हर सिनेरियो आप लोगों को यहाँ पर कैसा मिलेगा, रियल टाइम वाला मिलेगा कि मार्केट में डिमांड क्या है, हम लोग कितना प्रोडक्ट बना सकते हैं, ये सारी चीज़ें, अपनी कैपेसिटी भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। फ्लेक्सिबल राउटिंग भी आप लोगों का होना चाहिए, ये नहीं कि आप बहुत ज़्यादा रिजिड हो जाओ हर चीज़ में, ठीक है, तो वो भी चीज़ आप लोगों को यहाँ पर मेंटेन करनी पड़ती है। प्रॉपर मॉनिटरिंग, मॉनिटरिंग मतलब समझ रहे हो, प्रॉपर आप लोगों का वहाँ पर कौन क्या काम कर रहा है, कौन नहीं कर रहा है, कौन अपने काम का बंदा है, कौन नहीं है, कौन कौन बातों का खा रहा है केवल, कौन असलियत में मेहनत कर रहा है, तो ये सारी चीज़ों की भी मॉनिटरिंग भी प्रॉपर आप लोगों की होनी चाहिए। तो ये आप लोगों की यहाँ पर मॉनिटरिंग भी अफेक्ट डालती है आप लोगों की चीज़ों पर, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों की क्लियर हो गई यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए principle of the production management, क्या क्या है प्रिंसिपल, ये देखिए आप लोगों का मैन, मनी, मशीन, ठीक है, material, methods and marketing. Man मतलब लेबर जो है आप लोगों का, कैपिटल अगर नहीं होगा तो आप लोग कोई भी इंडस्ट्री को इंस्टॉल कर रहे हो, ठीक है, तो उस टाइम पर आप लोगों के पास में अगर मनी नहीं है तो आप लोग सैलरी टाइमली प्रोवाइड नहीं करा पाओगे, नहीं करा पाओगे तो ऐसा तो नहीं है कि इंडस्ट्री आपका इंस्टॉल हुआ और तुरंत ही आप लोगों का वहाँ पर प्रॉफिट आना लग गए लग गया, कुछ टाइम के बाद में आएगा ना। तो आप लोगों के पास में इनिशियल कैपिटल भी होना चाहिए और रोटेशन भी होना चाहिए मार्केट के फ्लक्चुएशंस को झेलने के लिए। कभी ऐसा भी हो सकता है आप लोगों की सेल अप भी कर जाए, कभी डाउन भी कर जाए, ठीक है। तो उन सारी चीज़ों को देखने के लिए आप लोगों के पास में यहाँ पर आ, बिल्कुल सिक्स एम बोला जाता है। मैंने वहाँ पहले थ्री एम रिसोर्सेज में बताए थे, यहाँ पर आप लोगों के सिक्स एम होते हैं। बिल्कुल अभी सिक्स एम आप लोगों के यहाँ पर काम करते हैं। Man, money, machines, material, methods and marketing. किसी भी इंडस्ट्री को चलाने के लिए इन सारी चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है। आप लोगों के पास में प्रॉपर लेबर नहीं होगी तो भी चीज़ों में प्रॉब्लम क्रिएट होगी, ठीक है। अच्छी मशीन्स का होना, मेंटेनेंस का रहना, ये सारी चीज़ें आप लोगों का क्वालिटी कंट्रोल, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। रॉ मटेरियल का प्रॉपर टाइमली सप्लाई, मेथड्स, आप लोग सिलेक्शन ऑफ प्रोसेस और मेथड्स क्या यूज कर रहे हो जिनसे आप लोगों की प्रॉफिटेबिलिटी बढ़े। प्रॉपर मार्केटिंग, मार्केटिंग भी आप लोगों का प्रॉपरली किया जा सके जिससे कि आप लोगों का सेल एनहेंस करे। आप मार्केटिंग ही नहीं कर रहे हो, अच्छा प्रोडक्ट बना रहे हो तो आप लोगों के प्रोडक्ट के बारे में लोगों को कैसे पता चलेगा? तो ये सारी चीज़ें आप लोगों की होनी चाहिए प्रॉपरली, ठीक है। अब इसके बाद आप लोगों का लास्ट टॉपिक है यहाँ पर objective of the production management. हालाँकि इन चीज़ों को डिटेल्ड हम लोग देखते हुए चले आ रहे हैं। तो प्रोडक्शन मैनेजमेंट का हमारा मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है ये आप लोगों को देखना है, ठीक है। तो क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट आप लोगों को बताया ही था कैसा होना चाहिए, गुड क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट आप लोगों के होने चाहिए, अदरवाइज आप लोगों की मार्केट में डिमांड घट जाएगी।
राइट क्वांटिटी, आप लोग ऐसा ना हो कि एक्सेस में प्रोडक्ट को बना लो और वो रखा पड़ा रहे वेयर हाउस में, तो आप लोगों को वेयर हाउस का भी किराया बढ़ता रहे। तो क्वांटिटी का एक आप लोगों को प्रॉपर एनालिसिस होना चाहिए, और ऐसा भी नहीं हो कि कम क्वांटिटी आप लोग बना रहे हो तो आप लोग टाइमली, अ, प्रोडक्ट को भी डिलीवर ना कर पाओ। तो यहाँ पर देख रहे हो तो आप लोगों का राइट टाइम भी होना चाहिए, टाइमली आप लोगों को वहाँ पर प्रोडक्ट को डिलीवर भी करना जरूरी है। Right manufacturing cost, manufacturing cost भी आप लोगों का राइट होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप लोगों का जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है वो और लोगों से ज़्यादा आ रहा हो, ठीक है, और फिर आपको ज़्यादा अपना ज़्यादा कॉस्ट आएगा तो आपको अपना रेट ज़्यादा रखना पड़ेगा, और लोगों का उसी क्वालिटी पे अगर रेट कम है तो आप लोगों की वहाँ पर डिमांड कम हो जाएगी। तो उसको भी मेंटेन करने के लिए राइट मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट भी आप लोगों को रखनी पड़ती है। To produce quality goods, to increase productivity, to reduce waste, customer satisfaction, profitability, optimum utilization of resources, deliver the product in time to the right place. ठीक है, आपका प्रोडक्ट भी टाइमली डिलीवर होना चाहिए, किस पर? राइट प्लेस पर और राइट टाइम पर। ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए गलत लोगों को आपने डिलीवर कर दिया। ऑनलाइन में ऐसा कभी-कभी हो जाता है, कभी-कभी होता है। एक बार क्या हुआ था, आ, मेरा हमारे यहाँ पर पास में ही, जैसे कि मेरा एक बार काफ़ी टाइम पुरानी बात है, एक एटीएम आया था, अ, बाई पोस्ट। तो उसमें हुआ क्या भाई, आ, वो मेरा नाम भी Narendra Sharma है और वो भी नरेंद्र हैं, वो भी Narendra Sharma है। और तो पोस्टमैन क्या कर गया, वो मेरी चीज़ उनको दे गया। ठीक है, तो ऐसे भी चीज़ें हो जाती हैं। अगर कोई खाने पीने की चीज़ आई, किसी का मिठाई का डब्बा आया और वहाँ दे गया, तो वो तो खा लेगा, कहेगा कि यार रहने दे, क्यों देना। और फिर दूसरे आदमी के पास चीज़ नहीं पहुंचेगी, वो कहेगा कि यार मैंने चीज़ मंगाई, मेरे पास नहीं पहुंची। तो ये सारी चीज़ें अफेक्ट करती हैं चीज़ों को। आप लोग कहोगे कि यार इसका डिलीवरी टाइम भी सही नहीं है और डिलीवरी प्लेस भी सही नहीं है। तो आप लोग इन चीज़ों को यहाँ पर देख के रखिएगा। तो यहाँ पर आप लोगों के ये टॉपिक आज कंप्लीट होते हैं। अब कल अपन लोग यहाँ पर बात करेंगे किन चीज़ों के बारे में भैया, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के बारे में अपन लोग बात करेंगे कल। तो आज के लिए अभी आप लोगों से हम, अ, यहाँ पर कन्वर्जेशन जो है उसको यहीं पर अपन लोग कंप्लीट करते हैं। कल फिर अपन लोग मिलेंगे और चीज़ों को अच्छे से देखेंगे, और कल अपन लोग बात करने वाले हैं मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस और production process के बारे में। तो यानी कि मान के चलिए कल से आप लोगों का प्रॉपर syllabus स्टार्ट हो जाएगा। और आज आप लोगों का हमने यहाँ पर किस चीज़ के बारे में बात किया है, आज हम लोगों ने यहाँ पर जो बात किया है वो बात किया है किस चीज़ के बारे में, आप लोगों का एक बेसिक इंट्रोडक्शन जो था प्रोडक्शन इंजीनियरिंग का कि वो क्या होता है, तो समझ में आ गया। मोटा मोटी लास्ट में कंक्लूजन यही निकला है, it is the combination of production process और मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस भी बोल सकते हो और प्रोडक्शन मैनेजमेंट का। तो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस और प्रोडक्शन मैनेजमेंट को भी यहाँ पर थोड़ा थोड़ा आप लोगों का डिस्कशन कर लिया हम लोगों ने, और कल हम लोग डिटेल में और चीज़ों को भी डिस्कस करेंगे। चलिए, thank you, all the best, मिलते हैं फिर अपन लोग।